वाईगुर जी का खाल साव वाईगुर जी की फते दोचार गल्लां सांगित दे नाल रूबरू हो के करनिया सी जेडियां बढ़ियां जुरूरी है क्योंकि बड़े तरह दे परम ते पले खे पाद ते जांदेया ओहो दोचार गल्लां है की पहली गल्ल जी मैं क्लियर करनी है ते बड़ी जुरूरी है गल्ल क्लियर करनी भी मैं अकाली दल या होर कोई भी पार्टी नहीं जॉइन कर रहा सो जेस तरह नियां गल्लां कहियां गईयां जेस तरह दा एक बिरतांत यां एक नेरेटेव सरजया जा रहा भी दीव सिद्धू अकाली दल जोईन कर रहा एक किसे गलत कोई अदार नी या या ये बिना अदार्तों कीतियां हुई या गला सो मैं कोई भी पार्टी या काली दल नहीं जोईन कर रहा तुसी निस्चन्त रहो एस गलतों भी थोड़े जजबाता थे किते दीव सिद्धू कॉंप्रमाईज कर जूगा समझोता कर जूगा या आसी प्यावदे हकानाल समझोता कर जांगे एक अदे हो इनी सागता सदान तक लड़ाई लड़ रहें आप ते आवदे सदान तांते ते प्यावदे हकानाल कदे भी समझोता नहीं करांगे दूजी गल जड़ी बहुत जुरूरी या एक पंजाव हर्याना दी लड़ाई वेड़ देती गई या वी दीब सिदूने हर्याना दे लई कुश केहा एस मैं दुबारा फेर संबोधन करदना और एनू हिंदी च गल करदे या ताके साड़े हर्याने आले जड़े प्राव ना दे भी गल सामझ चाजे जदों पच्ची तरीक नू ते छबी तरीक नू नवंबर नू जब 25 और 26 नवेंबर हमने फैसला किया भी हम दिल्ली जाएंग पंजाब और हर्याना से सो 25 नवेंबर को जो इस अंदोलन का हमारे संघर्ष का जो एक रूप रेखा तै करनी थी वो हर्याना ने तै की हर्याना ने उस दिन बैरिकेट भी तोड़े उस दिन वाटर कैनन्स को भी बंद किया और उखाड उखाड फेंका तो एक संघर्ष का एक चेहरा और एक रूप रेखा जिसको तैह किया गया जो मिथी गई वो हर्याना ने मिथी। सो हर्याना ने इस संघर्ष को शुरू किया और पंजाब ने दिली जाने के लिए और पंजाब ने 26 तरीक को उसी रूप रेखा को बरकरार रखा। सो हर्याना और पंजाब तो कभी आपस में अलग हो ही नहीं सकते और स्पेशली इस संघर्ष ने हर्याना और पंजाब की जो कुछ दूरी थी उसको भी मिटा दिया और हमें एक कर दिया हर्याना के जो हमारे लोग हैं उनके उपर मुझे गर्व है I am proud of them और दूसरी बात जब मैं बात कर रहा था वो थी क्या थी वो मैं political structure की या political struggle की बात कर रहा था पंजाब और हर्याना के जो मसलें और समस्याएं हैं वो अलग लग हैं यह तो किसी अंदे को भी पता होगा पंजाब आज अगर किसानी का संघर्ष अपना लड़ रहा है तो साथ में पंजाब के मसल पंजाब अपनी भाषा का जिन्हों मां बोल ली पंजाबी के निया उसका भी संघर्ष लड़ता है पंजाब अपने पानियों का भी संघर्ष लड़ता है पंजाब हमारे यहां से परवास इतना हो रहा है भी हमारे जो नौजवान है वो छोड़-छोड़ कर अमरीका, कैन Canada Australia जा रहे हैं वो भी एक संघर्ष है हमारा हमारा यहां जो Cancer Belt है जिस तरह की फसलें हमें दे दी गई है जो Green Revolution जब आया था तो वो भी एक हम संघर्ष लड़ रहे हैं पंजाब के नौजवान जिनको बोला जा रहा था उड़ता पंजाब नशय में पड़ गए हैं तो वो भी एक संघर्ष है हमारा संघर्ष हमारे जो फालसफे हैं हमारा शिरीगरू ग्रांट साब की जिस तरह निरादर होता है वो भी एक संघर्ष है तो पंजाब की जो मसलें हैं वो किसानी के साथ साथ और भी बड़े मसले हैं जो पंजाब के आज मजूदा मसले बड़े हुए है और हर्याना के अलग है तो इस चीज को अगर समझे तो जब कोई political struggle होती है जब हम सरकार के साथ लड़ते हैं तो हर्याना का संघर्ष हमेशा ही एक Indian centric होता है क्योंकि उनका जो इतिहास है वो 1966 से शुरू हुआ है उससे पहले तो हमारा एक common, एक सांजा इतिहास है हमारा पंजाब में Indian centric संघर्ष नहीं है पंजाब में बड़ी तरह के संघर्ष लड़े गए है पंजाब में अगर आप देखिए तो पंजाब में जिस तरह का हम संघर्ष peaceful लड़ रहे हैं ये भी लड़ा गया है पंजाब में arm struggle भी लड़ी गई है पंजाब में और 1984 में ज तरकार डील करती है और हर्याना से डील करती है वो completely different है तो उसी संधर्म में मैंने वो बात की थी बलकि इस चीज को किसी भी negative way में नहीं लिया जाना चाहिए अगर किसी को भी मेरे कहे हुए लफ्स या जो मैंने बोला उससे कोई confusion पैदा हुई है किसी के दिल में कोई ठेस पहुंची है तो मैं अपने लफ्स recordings करता हूँ नको दुबारा यह बोलता हूँ भी हर्याना हमारा भाई है हर्याना वालों ने जो संधर्श का साथ दिया है जिस तरह से हर्ष लड़ा है और जिस तरह हम हर्याना में बैठे हैं वहाँ आप लोगों ने सेवा की है वो बाकमाल है I am really proud of all of you हमारी जो एक सांज है हमारा प्यार है वो बड़ा ही उसको हमें और ज्यादा परपक और गुड़ा इसको क्या बोलते हैं गहरा करना है So इसलिए इस चीज को completely ignore किया जाए मेरे जो लफ्स थे अगर किसी तरह भी आपके दिल में उसकी ठेस पहुंची है तो I am really really you know I apologize and I take it back दूसरी बात हूना एक बबु मान ते मेरी कोई जड़ी प्रते के रहा सी ते उनना ते जड़ी मैं गल कही उनू के में ले ले आ गया असि जड़ों संगार्श लड़ रहे है ते पंजाव दी खाיא ठर थे हैं उत्य अपन निज्जी वैरवरोद ता नहीं पाल के तो रहे हैं तो बहुत चोटी गल हों दिया ये बड़ी चोटी गल हुं दिया भी असी निजी वैरवरोध पाल के ते एक दूजे दे खलाफ ब्यान बाजी करना लग जीए नहीं मेरा बबु मान उनना कोई भी निजी वैरवरोध निया निज ते या परसनली मैं उनना दीज़त करदा पर जदो सिदान तक गल लाँ दिया सिदान तक गल की या छबबी तरीक नो नहीं के हा जदो मैं आवदे मेरे जड़े माबाप ओ मैंनू दोख होया या हूँ ओधो मैं जो रोया जदो इस दुनिया नू छटके चले गए छबबी तरीक नो मैं ओमें ही रोया हुण तुसी एक गल नू समझो छबबी तरीक नो होया की सी छबबी तरीक नो था एक जो निशान साब दे ओल्ट साड़े ओस चेन जो साड़ा सब्याचार के चेन विया साड़ा तार्म के चेन विया साड़ा सबकोश ही यो हुआ ओदे ओल्ट एक बिरतांत एक नेरेटेव सिर्जिया गया वी आरे ता बहुत गल्ट हो गया ते सब कोश जेड़े बंदे लाल खिलेच गए ओ ता गुम्रा की ते होई लोग सी उन्हा नुझे में कुछ पता ही नी सी हुन ओ नेरेटिव केस गल्दे ओल्ट गया ओ नेरेटिव एक ओस विले पंजाब दा जो सब्याचा काहसा यहाँ तरमता सड़ा एक चिन न ओथे उल्ट गया घ्या ओधे निशाण साब भी लेरा है ओं ज़टो तुसी कोश बयान देन्नें हो बयान देन्नें ओ लोगका नूछ नrä नहीं पता हुंदा थोड़े मनच की या लोगका नूए गलदा नहीं पता, लोगका नहीं थोटे बयान नू समझना होंदा तो योधी सिद्धी समझी आएं आई भी तुसी जो गल कहिया छबी तरीक नू जड़ा निशान साब चलाया गया उदे ओल्ट गल कहिया क्योंकि एक गला सी याद रखी है हमेशा A man will always be judged through his conduct, his subsequent conduct and his posturing एदा मतलब किया इंसान जदो ना कोई वी जाज कीता जान दा ओधे वहार तो ओधिया गला बाता तो ओधे बयानना तो ते ओधे किस तरा दा पॉस्चर किसे कटना नू लेके प्रतिकर्या कीया ओस गल तो जाज कीता जान दा सानू नहीं पता थोड़े मान चिकी प्या सी सानू असी अंतरियाम में थोड़ी हैं फिर जदो छबी तरीक नू थोड़ा फर्स बाणदा सी सिदा आत ते खड़ना सिदा तो दी पेरादारी करनी ओधे तुसी confused statement दे रहे हों ते फेर उनू क्लैरिफाइ कर रहे हों भी नहीं जी मैं आनी कहा सी मैं ता आ कहा सी सो सदान तक जड़ी लड़ाई या ना ओथे आज दीप सिद्धू ए गल संगत सामने कबूल दा सदान ते कदे भी कॉंप्रमाईज नहीं किता जाऊगा सदान ते जड़ी वरोत्ता होगी और पस्ट रूप चा होगी चाहे कोई भी होवे हाँ परसनल ही मेरी कोई लड़ाई नहीं है मैं उना दीज़त करदा पर सदान तक तोरते आवदियां जमीरा नहीं मार साकदे हला के बब्बु मान भाई नू ए गल कहनी चाही दी सी बीज़डा निशान साब लाल किले थे लहराया गया ना ओ कोश गलत नहीं होया असी बड हो भी बड़ा यतपिशा आशच सके देयन सी जे तुसी सिंहार शिदे ओस वेंच वैके तुसी ओस गलनू समझनल सांझे के एदा मतलब वो गुरू दी रजाची साब को चाल रहा सी नकसान ता बहुत होर असी जैस तरह चबी नवंबर नो गए सी फिर चबी जनवरी तक उते बैठे सी कदे भी हो साग़ा सी साथा सो जै साथा गुरू आंक सांग सहाईया साथा ते असी आप देग जड़े सिधा ते पैरा ही ना देए ते सिधा ते शपाष्टता ना रखिये ते असी जै कोई आप दी पाशा याँ ब्यान बाजी आई हो जी करीए होदा कोई भी मतलब निकल सागदा ते छबी तरीक नूँ होदा जो मतलब निकले आ तो नूँ भी पता ते तो नूँ मुड़की आके होदे ते सफाई देनी पाई एदा मतलब की सी एदा मतलब वेही सी थोड़े ब्यान ने चबी तरीक नूँ जो एक नेरेटेव से रजया गया सी भी निशान साब लाके ते किसानी चंडा लाके यार संगा अरशनुटा लाग गी उनु ही हलप कीती है ना के सदान ते तुसी पहरा दिता सो एस करके सदान तक विख्रेमा सदान ते जदों भी किते गाला लाओगी धेजे किते साड़े चो थे वख्रेमें या ते सदान तकी हा नशाण साब दा सदाना, सर्वात दे पले दा सदाना, और चन दा सदाना जी दे अधीन साणू मलकियत मिली युचानू जमीना मिलीगें, असी सर्दार बनेगें, असी जमीना दे मालक बनेगें, सो साड़े उस सदा आत तो साड़े उना चिन्ना तो असी मुनकर नहीं हो साकते उना चिन्ना तो असी पास से जाके आवदियां जमीना नहीं बचा साकते पहला जमीर जयांदी रखनी पहूगी फेर जमीन बचानी पहूगी सो फेरी जमीन बचूगी ज़े जमीर जयाओ दी नहीं था आज गई के कल गई एस करके जदों सिदा आतते गल आवे ओधुश पास्टता होनी बहुत जुरूरी है एक गल मैं क्लियर कर देनी है बाकी किसे तरह दा कोई निजी वैर वरोध नहीं है सिदा आतते मैं किसे नों न अक्षना चाहे फिर कोई भी होवे एस करके एस गल नूं किसे नेजदे थ्रू ना देखा जावे एक गल एक वड़े परपस कही होई गल सी अगली गल जड़ी बाबा टड्रियां लेया उनना बारे गल कही सी उनना नूं मैं एक होर बेंती करता अबी तुसीं सेख परचार थोड़े ना आर्ग्यू करदा था मैं सोब दाई नी थो नूं ता बड़ा पता होना चाहिदा सी तुसीं जड़ी अधिहातम नूं मनुख्षी बुद्धी दे थ्रू एक्स्प्लेइन कर देयो ना थोड़े बहुत वीडियोज पहिया तुसी प्लीज आप जाके देखो अ प्रेस करके तुसीं जेस्तरा भी गुरु जड़ा ते ज्ञान किया एक एक जड़ा असी आज पूजी जन्ने आजीनू होता जरिया ते ज्ञान गुरु आ ते ज्ञान नूं ता इत्थे दमाग चासी समझना होंदा नहीं अधिहातम दियां गल्ला जड़ियां और बड़ि और ईज्यादा पता तो एसbbe करके जा में ठोड़िन्न ओ दोड़ कर रहां ता मैं दूबारा के एन भी मैं ठोड़िन्न आर्गिव करदा सोबदा कि एक नट उसी सरकार दियां एड़िक लाके पस ते रखो आर कि सरकार्व जह गल्ला नों देख दीया या डिफाइन कर दीय उस तरह तुसी गुरू नू ते ग्यान नू डिफाइन ना करो या जिमें तुसी कहा भी है गर्म ख्याल लगे नहीं मैं तो नू बाबा जी गले कहिना बेंती करदा भी गर्म ख्याली कोश नहीं हुंदा नर्म ख्याली भी कोश नहीं हुंदा कई बंदेया ने सारी उमर सोटी नहीं किसे दे मारी हुंदी ओ बड़े बड़ेयोदे बन जानते है हाना ओ सरकमस्टांसेज की या सिचुएशन की या उनना दा प्रेरना दा स्रोत की या एग अलट डिसाइड कर दिया भी ओस विले ओ गर्म खेल लिया तके नर्म खेल लिया सो एता सरकार्दिया बनाया हुई या एक कंपार्टमेंटलाइजेशन की या सरकार्दी या जवा स्टेट ए उनना दी कंपार्टमेंटलाइजेशन या उनना दी बाइनिरीज या तिरा क्रियेट की या अब या फलाना नर्म ख्या लिया ते या गर्म ख्या लिया otherwise circumstances decide कर देया बंदे दा behavior की या ते ओस behavior दे नाल तुसी action की ले रहे हो so मेरी बेंती यह नहीं है जेस तरह तुसी आ नमे ग्यान वा ग्यान या modern education दे थू अधियातम नू गुरू नू ते ग्यान नू डिफाइन कर देयो एदे बारे थो नू एक वरी दुबारा आप सोचना चाहिदा जी तीजी गल जड़ी बड़ी जरूरी है कहोर गल अपनी करनी है भी आज तक मैं एक एंदार है हाँ संगार शिसाड़ा सांजा असी कठे होके लड़िए चलो पराणियां गल्ला जो होगी होदे ते मिटी पाईए कठे होके लड़िए एक केच रहके लड़िए तुसी वेखो डिबडबा साब नवरीत ने आप दी जानवार गया हो डिबडबा साब भी ओथों संगार शितों उनना दा देल टुटेया ओ मैंनू आएं लगदा यहें मेरी अंडरस्टेंडिंगा हो सागदा मैं गल्त भी होँआ पर ओ संगार शितों पास से होगे या कीते गए जिड़े बंदे जिनना दे परवार जान मार गे अब दी वार गे संगार शितों जिनना ने करबानिया करती या असी उनना नो क्यमें दर किनार कर साकते या तो सो एक केच रहे के कठे होके असी संगार शितों लड़ गे अज साड़े किसे बंदे थे अज मैं जमें लखे दे करे जाके माता नूँ ते बापुजी नूँ मिलके आया सिर्फ परवार नूँ कोई गल केके आया भी असी ऐजा फैमली थोड़े नागला जी एक गला अपनू ने जिठनिया पेनिया कठे राल मिलके ने जिठनिया पेनिया सो कोई गल नी जे कल नूँ कोई पीड पेन दिया तो मैं सिर्फ एक फोन कॉल अवे या तो तुसी जदों भी मेरे नाल किसे भी तरह गल कर साकते हो ते बाकी मैं वो सारे प्रोसेस चो नंगे आया हजे लखे ने फेस करना यहां ता बार बार गल निबड़ दिया ता बाली वदिया गला पर मातमा काल पर खुआई गरू जड़ा वो मेर कर दे जे नहीं निबड़ दी ता पनाल खड़े या सो तेनचार जड़िया गला अपनिया करनिया बड़िया जरूरी सी एक ता मैं कोई पार्टी नी जोईन कर रहा दूजा हर्याने ते पंजाब च बहुत गुड़ी सांजा ते ओस सांज नूँ असी होर गुड़ा करना असी एक दूजे दे पूर का एक दूजे तो वक्ष नी हो साकते कदे भी ते सांज नूँ हर्याने अले बाईयां ते साड़यां ते माना ते हमेशा ही रहूगा तीजा बब्बु माननाल मेरा कोई निजी वहरवरोध नी या ओ गल सिदान तका गल जमीरा दिया ओ जदों ब्यान देन तो ओ डाटकेश पास्ट रूप च ब्यान देन तुसी आप इस गल दा फैंसला कर साकते हो जे मैं कोई गलत गल कही हो बे चोथी जड़ेटा ड्रियाले बाबेया उनना ने जैस्तरा तरमनू जैस्तरा गुरूनू ग्याननू अध्यातमनू डिफाइन किता ओ एक नवे ग्यान वग्यान ते एक मौडन जड़ी एहे एजुकेशन चल रही है उसे दा आरते डिफाइन करी जादे है पर ए गल्ला जड़िया ए रमजा जड़िया इनननू समझनास्ते मैंनू आए लगदा भी वाक्यी कोई ब्राम ग्यान नी ही व्याख्या कर साकता आके एक गल्ला छेड लिया एस लई मैनू बहुत बंदे एवी कह रहे अभी बाई एने फ्रांट एक कोई खोलते यार बाई जी जदो सदा आतते गल्ला हुगी ओधो चाहे 15 वी सो फ्रांट केड़ा ना कठे खोले जाना ओधो सरकार नालवी लड़ांगे ते उनना बंदे सदान ते पहरा नीदन ते सो सदान तक का वरोध ता जारी रहोगी शपास्ट ते खुले रूप च जारी रहोगी अदरवाइस निजी तो और ते किसे नाल कोई वैर वरोध नहीं है संगार शसी एक केचले रहके लड़गे एक काई साधी ताक ता ते उसे अदार ते असी जेता अवधी उत्थों लेके पंजाब नू ते आवदे आवदे करानू वापसा साग देयां अईनिया का गल्ला मैं थोड़े नाल करनी असी बाकी जेड़े साथे सेंगर प्रावाने साथ दिता उनना दे नालता हमेशा ही खड़ेयां पर कई बंदिया ने जनना नहीं उनननू फिर आप सोच लेनी चाही दिया गल्ल पर जे मैं फिर भी किसे टोटाल टीच मेर तो ए गल्ल होगी होवे भी साथे सिंगर भी नाल नहीं या नहीं ओ भी मैं गल्ल नू दुबारा रीफ्रेज करता है ओ जड़ी ओधा मकसद एही सी भी जदों लोड पें दिया फिर दोड खो उस मेले सरकार ने एक नैरेटीव चलाया ओ नैरेटीव कीसी निशान साभ नू उत्थों या एक साडे फालसी नू सिख फालसी नू कौम दे फालसी नू उत्hो गाए भी करतें नए एक बारी ताँ एस नेरेटीव चे साड़ी लीडर्षिप भी आईयो न Never साथ दता становится होंगो तोते हो साघे बंदे हो गे हो निशान साग भी काटगे हो ते अ सी देखिया भी ऑथे निशान साग संसकार भी होए ओसे डार चो जडा डार मांन सेक्ता च पाता पर लॉंगहाँ राण चे तुसी देखंग गे तो लॉंगहां法 ज में लीडर्शिप नू चठियां लेखनिया पह रही हैं आगले ता मीटेंग लई नहीं सानू बला रहे सो तुसी गल्लानू जे आपा समझांगे नी गल्लानू वचारांगे नी ते आसी गल्लानू जदों एक ओस कटैरे चुपाके नी देखांगे जड़ा बबेक सानू गुरु तो ड़न जाके कदे भी गल्लान नहीं कर सकता मेरा जड़ा वरोध या मेरा किसे तरह दी हमेरे पहला नहीं हैं पहली होगे निजी मेरी कोई लड़ाई नहीं है सड़ी लड़ाई पंजाब दिया पंजाव लई खड़े आ ते पंजाव लग कढ़ लड़े आ एसल ही स्ञाश्टिकाल जी वायगुर जी का खालसा वायगुर जी की फते दो-चार गलां सांगत दे नाल रूबरू होके करनिया सी जेडियां बड़ियां जुरूरी या क्योंकि बड़ी तरहां दे परम ते पले खे पाद ते जंदे या ओहो दो-चार गला है कि पहली गल जड़ी मैं क्लियर करनी है ते बड़ी जरूरी है गल क्लियर करनी भी मैं अकाली दल या होर कोई भी पार्टी नहीं जॉइन कर रहा सो जेस तरह नहीं गला कहीं गई है जेस तरह नहीं बिर्तात या एक नेरेटिव सिर्जया जा रहे है भी दीव सिद्धू अकाली दल जॉइन कर रहे है एक किसे गलत कोई अदार नहीं या ए बिना अदार तों कीतियां हुई है गला सो मैं कोई भी पार्टी या काली दल नहीं जॉइन कर रहा तुसी निश्चंत रहो एस गलतों भी थोड़े जजबाता थे किते दीव सिद्धू कॉंप्रमाइज कर जूगा समझोता कर जूगा या आसी प्यावदे हकानाल समझोता कर जांगे एक अदे होई नहीं साकता सद तांते ते प्यावदे हकानाल कदे भी समझोता नहीं करांगे दूजी गल जड़ी बहुत जुरूरी या एक पंजाव हर्याणा दी लड़ाई वेड़ देती गई या वी दीपसिदू नहीं हर्याणा दे लई कोश केहा एस गलनू मैं दुबारा फेर संबोधन कर दना और नहीं हिंदीच गल कर दियां ताके साड़े हर्याणे आले जड़े प्राव ना दे भी गल सामझ चाजे जदों पच्ची तरीक नूँ ते छबी तरीक नूँ नवंबर नूँ जब 25 और 26 नवेंबर हमने फैसला किया भी हम दिल्ली जाएंगे पंजाब और हर्याना से तो 25 नवेंबर को जो इस अंदोलन का हमारे संघर्ष का जो एक रूप रेखा तै करनी थी वो हर्याना ने तै की हर्याना ने उस दिन बैरिकेट भी तोड़े उस दिन वाटर कैनन्स को भी बंद किया और उखाड उखाड फेंका तो एक संघर्ष का एक चेहरा और एक रूप रेखा जिसको तै किया गया जो मिथी गई वो हर्याना ने मिथी सो हर्याना ने इस संघर्ष को शुरू किया और पंजाब ने दिली जाने के लिए और पंजाब ने 26 तरीक को उसी रूप रेखा को बरकरार रखा सो हर्याना और पंजाब तो कभी आपस में अलग हो ही नहीं सकते और स्पेशली इस संघर्ष ने हर्याना और पंजाब की जो कुछ दूरी थी उसको भी मिटा दिया और हमें एक कर दिया हर्याना के जो हमारे लोग हैं उनके उपर मुझे गर्व है I am proud of them और दूसरी बात जब मैं जेल में बैठा था तो मुझे हर्याना वालों नहीं संभाला मेरे तो दोस्त बहुत हर्याना में है सो हर्याना के अगेंस तो मैं कभी कोई बात करी नहीं सकता क्योंकि वो भी हमारे हैं पर जो मैं बात कर रह था वो थी क्या थी वो मैं political structure की या political struggle की बात कर रहा था पंजाब और हर्याना के जो मसलें हैं और समस्याएं हैं वो अलग अलग हैं ये तो किसी अंदे को भी पता होगा पंजाब आज अगर किसानी का संघर्ष अपना लड़ रहा है तो साथ में पंजाब के मसले पंजाब अपनी भाशा का जिनों मां बोली पंजाबी के निया उसका भी संघर्ष लड़ता है पंजाब अपने पानियों का भी संघर्ष लड़ता है पंजाब हमारे यहां से परवास इतना हो रहा है भी हमारे जो नौजवान है वो छोड़ छोड़ कर अमरीका, कैनडा, उस्ट्रेलिया जाए